मैं सात राजनीतिक पंडितों के बीच में मौजूद हूं खटीमा में। विधायक का चुनाव लड़ना और एक मुख्यमंत्री का चुनाव लड़ना, ये दोनों अलग अलग बातें हैं। आज मैं पत्रकारों की चाय की चुस्की वाली महफिल लगा चुका हूं।
विकास ही एक ऐसा मुद्दा चल रहा है जिस पर चुनाव हो सकता है।
अब मुद्दे तो खत्म होते जा रहे हैं।
अगर आम आदमी पार्टी थारू को किसी को टिकट दे देती है तो ये चुनाव त्रिकोणी हो सकता है और कुछ भी हो सकता है।
नमस्कार, चाय की चुस्कियों के बीच में आज हम एक दिलचस्प चर्चा करने वाले हैं। दरअसल ये चर्चा क्यों है वो आगे मैं आपको बताऊंगा, लेकिन मैं आपको पहले ये बता दूं कि मैं इस वक्त खटीमा में मौजूद हूं और चाय की चुस्कियों के बीच आज मैं पत्रकारों की चाय की चुस्की वाली महफिल लगा चुका हूं। और चाय की चुस्कियों के बीच खटीमा में जो जाने माने वरिष्ठ पत्रकार हैं वो इस मंडली में इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं। खटीमा ये वो विधानसभा सीट है जहां से खुद मुख्यमंत्री विधानसभा का चुनाव लड़ सकते हैं, क्योंकि ये उनकी विधानसभा सीट है। और हाई प्रोफाइल विधानसभा सीट पर सियासी समीकरण क्या है, क्या संकेत मिल रहे हैं, और ऐसे में सवाल इस बात को लेकर भी कि खटीमा से अगर मुख्यमंत्री चुनाव लड़ते हैं तो क्या वो आसानी से चुनाव जीत जाएंगे। ये सवाल इसलिए क्योंकि इतिहास के पन्नों को पलटे तो एक तस्वीर और भी है। याद करिए 2012 का वो लम्हा जब खंडूरी है जरूरी का नारा दिया गया, कोटद्वार से खंडूरी चुनाव लड़े, पार्टी का चेहरा बने, पार्टी को कितना फायदा हुआ कितना नुकसान ये अलग आकलन है, लेकिन खंडूरी चुनाव हार गए। एक वाक्य और जुड़ा है, हरीश रावत मुख्यमंत्री के चेहरे थे, चुनाव लड़े दो दो विधानसभा सीट से और दोनों चुनाव वो हार गए। एक सिक्के का पहलू दूसरा भी है, सितारगंज का इतिहास, जहां पर विजय बहुगुणा उपचुनाव लड़े और ऐतिहासिक जीत हासिल कर गए। यानी सिक्के के अलग अलग पहलू हैं और इन्हीं पहलुओं के बीच में सवाल यही कि क्या पुष्कर सिंह धामी अपनी सीट बचा पाएंगे और खटीमा के वो कौन कौन से मुद्दे हैं जो सियासत के तूतू मैमे से इतर हैं। तमाम राजनीतिक पंडित इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं और मेरे साथ इस वक्त तमाम वरिष्ठ पत्रकारों की फौज मौजूद है जो कि खटीमा को बाखूबी जानते हैं। तो सबसे पहले मैं तमाम पत्रकारों से आपको रूबरू करवाऊं और हमारी इस पत्रकारों की मंडली में सबसे अनुभवी चेहरे से मैं इस कार्यक्रम की शुरुआत करूंगा। खटीमा की जनता जानना चाहेगी चाय की चुस्कियों के बीच में आपको क्या लग रहा है कौन सा खटीमा का सबसे बड़ा मुद्दा होने वाला है?
खटीमा का मुद्दा, जो वास्तविक मुद्दे थे वो तो वर्तमान में <clears throat> हाशिए में चले गए हैं। उसके बावजूद भी फिलहाल विकास ही एक ऐसा मुद्दा चल रहा है जिस पर चुनाव हो सकता है। और राजनीतिक पार्टियां पिछला और अगला जो विकास किया है उसी पर ही अपना अपना सब राजनीतिक रोटियां उसी पर सेकने वाले हैं और जो असली मुद्दे हैं वो इस समय गौण हैं।
असली मुद्दे कौन से आपकी नजर?
यहाँ भूस्वामित्व का एक बड़ी समस्या है, वो मुद्दा अनछुआ रह गया है, वो हाशिए पे है, उसको किसी भी राजनीतिक दल ने नहीं छुआ है।
और सियासी मौसम मैं जानना चाहूंगा, लेफ्ट और राइट आप मेरे आसपास बैठे हुए हैं, खटीमा का सियासी मौसम आपके आकलन के हिसाब से क्या है, पत्रकारिता क्या बता रही है?
जो इस समय सियासी मौसम है अभी जोर पकड़ नहीं पाया जहाँ तक है। इसको ऐसे आप समझ सकते हैं कि एक तो एक तो
जी।
अभी आचार संहिता का भी कोई स्पष्ट नहीं है कब लगेगी कब नहीं लगेगी, तो जो एक माहौल बनता है चुनाव का अभी अभी नजर नहीं आ रहा है।
खटीमा हॉट सीट है कि नहीं?
खटीमा हॉट सीट है, मुख्यमंत्री के होने के नाते एक हॉट सीट है, और लेकिन अभी तक कोई ऐसा नजर नहीं आ रहा है कि बहुत ज्यादा इसमें उबाल सा आ गया हो या कई चेहरे दिख रहे हो, ऐसा भी ऐसा कुछ देखने में नहीं आया।
अच्छा, खटीमा के मुद्दों की अगर मैं बात करूं तो आपको क्या लगता है कौन सा ऐसा मुद्दा है जो खटीमा में छा सकता है?
जो हमारे साथी पत्रकार गैड़ा जी हैं, वो सही बात कही उन्होंने। जो असली मुद्दे थे जो हर चुनाव में रहे हैं, चाहे वो लोकसभा चुनाव रहा हो चाहे विधानसभा चुनाव रहा हो, उन मुद्दों को छूने से सभी राजनीतिक दल कतरा रहे हैं। सबको ये डर है कि हमारा वोट बैंक खिसक सकता है, क्योंकि थारू और गैर थारू की जमीन की समस्या यहाँ पे बहुत बड़ी समस्या है,
अच्छा, थारू वोट बैंक भी अपने आप में बहुत प्रभावी है।
बहुत प्रभावी है। यहाँ कम से कम पच्चीस से छब्बीस हजार थारू मतदाता हैं जो चुनाव की दिशा और दशा तय करते हैं।
तो ये थारू वाला जो समीकरण है वो इफ और बट वाली परिस्थिति ला सकता है मुख्यमंत्री के लिए। अगर वो नाराज हुए तो उनको मना लिया तो ये परंतु किंतु वाली स्थिति है यहाँ। है क्या ऐसा?
एक्चुअल में एक्चुअल में ऐसा है ना, यहाँ पे कैंडिडेट थारू अगर चुनाव में आ गया, जैसा कि अभी आम आदमी पार्टी के पहले एस एस कलेर यहाँ पे प्रभारी नियुक्त हो चुके हैं, वो लग रहा था कि वो उनका टिकट लगभग फाइनल है, लेकिन अचानक जो है, जो पिछली बार बहुजन समाज पार्टी के कैंडिडेट थे रमेश राणा, जो कि तीसरे नंबर पर रहे थे और बहुत मजबूती से लड़े थे वो, उनकी एंट्री जो है आम आदमी पार्टी में हो चुकी है।
जी। जी।
अब अगर आम आदमी, और वो थारू नेता माने जाते हैं, कद्दावर नेता हैं थरुवाट के, और इस समय राणा थारू परिषद के अध्यक्ष भी हैं वो। अगर आम आदमी पार्टी थारू को किसी को टिकट दे देती है तो ये चुनाव त्रिकोणी हो सकता है और कुछ भी हो सकता है।
कुछ भी हो
सबसे पहली बात है कि अभी किसी भी बसपा हो, बसपा ने अभी अपना कोई कैंडिडेट डिक्लेयर नहीं किया है और उस ये भी बहुत बड़ा डिपेंड करता है कि बसपा कैंडिडेट भी, बसपा अपना कैंडिडेट थारू उतारता है।
जी।
पिछली बार थारू कैंडिडेट था, अब उसने आप ज्वाइन कर ली है, इससे भी काफ़ी फर्क पड़ेगा।
हम्म।
अभी बसपा का भी अभी प्रत्याशी भी डिक्लेयर नहीं हुआ है और जब तक प्रत्याशी सारे डिक्लेयर नहीं होते हैं तब तक आप इस सीट के बारे में, खटीमा सीट के बारे में कुछ नहीं कह सकते हैं, क्योंकि ये अभी बहुत हॉट सीट है और हॉट सीट है।
हम्म। हॉट सीट है। आपका आकलन क्या कह रहा है कि समीकरण के लिहाज से, क्योंकि थारू का जिक्र इन्होंने किया, और कौन से ऐसे मुद्दे हैं जो खटीमा में हावी हो सकते हैं? क्योंकि मुख्यमंत्री अगर चुनाव लड़े तो सबकी नजर होगी,
जमीनी मुद्दा है, जमीनी मुद्दा तो हमेशा ही यहाँ पे हावी रहा है। इस बार क्योंकि सीएम खटीमा के अभी करीब छः महीने पहले लगभग सीएम बने हुए हैं और वो लगातार विकास कर रहे हैं, तो इस बार जिस तरह की जमीनी मुद्दा पीछे हट के विकास का मुद्दा आगे आ गया है, तो कहीं ना कहीं इस चुनाव में विकास का मुद्दा भी रहेगा।
विकास का मुद्दा रहेगा। आपका आकलन मैं जानना चाहूंगा, खटीमा के परिप्रेक्ष्य में आपका क्या आकलन है, आपका क्या नजरिया है?
सर, खटीमा सीट जिस तरीके से हॉट सीट बनी हुई है, यहाँ पर जो मेरे पूर्व के साथियों ने बताया कि यहाँ जो जो पुराने मुद्दे थे वो मुद्दे कहीं ना कहीं वर्तमान समय में गौण हो गए, क्योंकि वर्तमान समय में जो विकास कार्य हो रहे हैं कहीं ना कहीं उनका भी एक जो है अपने आप में इन मुद्दों को गौण करने का श्रेय जाता है।
हम्म।
क्योंकि जिस तरीके से पिछले दस साल से विधायक रहते हुए जो कार्य इस स्थिति में नहीं आ पाए थे, कहीं ना कहीं वो जो आज विकास कार्यों को देखते हुए जो है पुराने मुद्दे गौण होते हुए जा रहे हैं, उस हिसाब से लगता है कि अभी जब तक, क्योंकि अन्य पार्टियों, राजनीतिक पार्टियों के द्वारा भी अभी अपने जो है प्रत्याशी घोषित नहीं किए गए हैं, चाहे आप पार्टी हो, आप पार्टी की भी अभी जो है स्थिति दुविधाजनक बनी हुई है, क्योंकि इससे पूर्व कलेर साहब जो है प्रभारी थे, अब नए रमेश राणा आ गए हैं।
हम्म। हम्म।
तो इसी तरीके से अभी बहुजन समाज पार्टी है और सपा है, हालांकि अन्य पार्टियों का कोई इतना वोट बैंक यहाँ पर नहीं है, लेकिन फिर भी इस सीट को जो है इसका रिजल्ट
पिछली बार भी बहुत कम मार्जिन से चुनाव जीते हारे।
नहीं, पिछले वो जो लेकिन जो संघर्ष था केवल तीन पार्टियों में ही, तीन लोगों में ही देखने को मिला था, चाहे कांग्रेस और बीजेपी, तीसरे जो है बसपा।
हम्म।
तो इस तरीके से जो है अन्य राजनीतिक पार्टियों का यहाँ पर इतना वजूद नहीं है, चाहे सपा हो या यूकेडी हो, लेकिन कहीं ना कहीं जो है आपका आप पार्टी जो है इस समय त्रिकोणीय मुकाबले में अपना स्थान बनाते हुए जा रही है, क्योंकि आप पार्टी से अगर रमेश राणा को प्रत्याशी बनाया जाता है तो कहीं ना कहीं जो थारू जनजाति की वोट है वो एक तरफ से मोबिलाइज होगा, उसके सेंट्रलाइज होने से कहीं ना कहीं जो है ये त्रिकोणीय मुकाबला बनेगा।
हम्म। हम्म। ओके, मैं त्रिकोणीय मुकाबला बनेगा। मैं आपसे एक बात जानना चाह रहा था कि एक विधायक का चुनाव लड़ना और एक मुख्यमंत्री का चुनाव लड़ना, ये दोनों अलग-अलग बातें हैं।
जब एक विधायक चुनाव लड़ता है तो उसके पास एक आधार होता है कि मैं अपनी विधायक निधि खर्च कर पाया नहीं कर पाया, या विधायक के रूप में मैंने क्या क्षेत्र को दिया। लेकिन जब आप एक मुख्यमंत्री बन जाते हैं तब आपके पास कोई इफ और बट नहीं होता। तब आप ये कहते हैं कि मैं, कोई एक्सक्यूज नहीं होता कि मैं इसलिए नहीं कर पाया। अब आप मुख्यमंत्री हैं, तब जनता उस नजरिए से आकलन करती है। क्या खटीमा की जनता अब बतौर विधायक पुष्कर सिंह धामी जी को देख रही है या बतौर मुख्यमंत्री के रूप में कि हमें एक मुख्यमंत्री को भी चुनना है?
जी बिल्कुल, आपने सही कहा कि जब व्यक्ति विधायक से मुख्यमंत्री बन जाता है तो बिल्कुल परिप्रेक्ष्य चेंज हो जाता है। जैसे खटीमा का पुष्कर सिंह धामी के विधायक से मुख्यमंत्री बनने के बाद छह महीने में परिप्रेक्ष्य बिल्कुल चेंज हो चुका है।
जी।
जो कार्य रुके हुए थे उनके द्वारा तत्काल जल्दी से जल्दी कराने का प्रयास किया जा रहा है।
हम्म।
और साथ ही साथ थोड़ी बात है कि अब मुद्दे तो खत्म होते जा रहे हैं, अब चेहरा सामने आ रहा है। अब जो चुनाव होगा, जैसे कि बीजेपी की रणनीति भी रही है कि मुद्दे खत्म हो जाते हैं और चेहरा सामने आता है, तो ये चुनाव भी कहीं ना कहीं चेहरे पे लड़ा जाएगा। और मुख्यमंत्री का ये प्रयास रहेगा कि वो विधायक काल को ना देखते हुए छह महीने के अपने मुख्यमंत्री काल के आधार पर ही चुनाव लड़े।
आ, यानी आप ये कह रहे हैं कि जनता मुख्यमंत्री का चयन करेगी बतौर विधायक के रूप में, अगर वो देख रही है इस परिप्रेक्ष्य में कि विधायक जी इतना काम नहीं कर पाए लेकिन मुख्यमंत्री के रूप में पुष्कर सिंह धामी ने कुछ काम तो किया।
जी, जैसा लगातार आप देखें दो बार से विधायक रहे हैं, दूसरा कार्यकाल भी लगभग समाप्ति की ओर है।
हम्म।
इस 2017 के बाद से विकास कार्य सभी ने देखे थे किस तरह से होते त्रिवेंद्र की सरकार में, लेकिन उसके बाद जब से ये छः महीने मुख्यमंत्री बने हुए हुए हैं, काम तो हो रहे हैं और शहर में दिखाई भी दे रहा है, लेकिन कुछ जो मेन मुद्दे हैं वो मुद्दे कहीं ना कहीं पीछे छूटते जा रहे हैं। सिर्फ एक चेहरा बन गया है और आने वाला चुनाव जो है चेहरे पे, कांग्रेस पार्टी या अन्य पार्टियां भी अब विकास का मुद्दे को लेकर नहीं बात कर रही, वो मुख्यमंत्री को लेकर बात कर रही हैं।
हम्म।
वो विकास की, उन्होंने विकास अपने इतने समय में साढ़े ग्यारह साल में क्या काम करा उसकी बात नहीं हो रही। वो कह रहे हैं मुख्यमंत्री से चुनाव है, और क्योंकि मुख्यमंत्री एक मिथक लेके आ रहे हैं सभी लोग कि मुख्यमंत्री चुनाव हारता है, लेकिन इससे पहले का रहा है कि इन दो बार से पहले कभी मुख्यमंत्री हारा भी नहीं है।
हम्म।
चाहे विजय बहुगुणा के देख लिया, उन्होंने रिकॉर्ड तोड़ जीत हासिल की थी, और कोश्यारी जब थे तब वो भी लड़े थे, वो भी अच्छे मार्जिन से जीत के आए थे। अब आने वाले जनता देखेगी, अगर जनता विकास कार्यों से तुलना करेगी, साढ़े ये छह महीने का कार्यकाल जिनको लेकर मुख्यमंत्री स्वयं भी कहते हैं और दूसरी पार्टियां भी कह रही हैं, अगर इसको तुलनात्मक करेगी तो जनता सोच समझ के निर्णय देगी।
ओके, मैं चाहूंगा सागर प्लीज मेरे सहयोगी हैं, कैमरे के पीछे बहुत मेहनत कर रहे हैं और पूरे गढ़वाल और हमने पहाड़ को कवर किया है और कुमाऊं के क्षेत्र में हम आए हैं और इस हॉट सीट पर आए हैं। ये सियासी मौसम जो है कुछ बदला बदला सा दिखाई दे रहा है और खटीमा में आकर ही ये मौसम बदला है।
इत्तेफाक देखिए कि खटीमा में आके सियासी मौसम भी यहाँ बदला बदला से दिखाई दे रहा है, क्योंकि आज मैं सात राजनीतिक पंडितों के बीच में मौजूद हूँ खटीमा में। अब मैं आपसे आकलन जाना चाहूंगा, खटीमा के मौसम का मिजाज कैसा है?
जी बिल्कुल, चुनाव आता है तो सियासी मौसम बदलता है, ये वाजिब भी है और बदलना भी चाहिए। और खटीमा विधानसभा की अगर बात की जाए तो राज्य गठन के बाद मामला फिफ्टी फिफ्टी का रहा राष्ट्रीय दलों के बीच में, चाहे वो कांग्रेस हो भाजपा हो।
हम्म।
दो सीट शुरू में कांग्रेस को मिली है और उसके बाद लगातार जो माननीय मुख्यमंत्री हैं दो लगातार चुनाव जीते हैं। और अब तीसरे चुनाव की बात की जाए तो वास्तव में ये रोचक है और हॉट सीट तो है ही, क्योंकि माननीय मुख्यमंत्री यहाँ से खुद चुनाव लड़ेंगे तो देखा जाएगा इस सीट पर कि जो आने वाला राजनीतिक चुनाव है, जो जनता की है, वो किस तरफ जाती है।
रोचक क्यों दिखाई दे रहा है आपको? क्योंकि एक तरफ अगर मुख्यमंत्री लड़ता है तो पूरा प्रशासनिक अमला, ये इस तरह माना जाता है कि प्रशासनिक अमला झोंक दिया जाता है कि मुख्यमंत्री की सीट इफ और बट नहीं होनी चाहिए। आप कह रहे हैं कि रोमांचक क्यों दिखाई दे रहा है आपको ये रोमांचक?
जी बिल्कुल, आप पुराना अगर समीकरण देखेंगे तो कहीं ना कहीं यहाँ सीट रोमांचक रही है। सत्तर विधानसभा लास्ट प्रदेश की अंतिम विधानसभा है और माननीय मुख्यमंत्री यहाँ से चुनाव लड़ेंगे, क्योंकि मुख्यमंत्री एक चेहरा होता है, जनता चाहती है कि उनका मुख्यमंत्री अगर चुनाव लड़ा तो वो जीते।
जी।
लेकिन कहीं ना कहीं पुराने रिकॉर्ड की बात की जाए तो पिछला चुनाव है वो सत्ताईस सौ वोटों से मात्र जीते थे मुख्यमंत्री, और इस चुनाव को एक तरफा कहना मेरे हिसाब से तो वाजिब नहीं होगा, तो कहीं ना कहीं रोचक होगा मुकाबला और ये अब आने वाला समय चुनाव बता देगा।
हम्म। आ, क्या कांग्रेस के कैंडिडेट पर भी निर्भर करेगा, लगता है आपको?
जी बिल्कुल, जो कांग्रेस के प्रत्याशी हैं भुवन कापड़ी, वो भी पिछली बार मुख्यमंत्री के समक्ष चुनाव लड़े थे और वो सत्ताईस सौ वोटों से हारे थे। तो कहीं ना कहीं प्रत्याशी वही हैं कि मुख्यमंत्री भाजपा से चुनाव यहाँ से लड़ेंगे और कांग्रेस से भुवन कापड़ी का भी तय है, तो मुकाबला दो प्रत्याशियों के बीच में और त्रिकोणीय मुकाबले की अगर बात की जाए तो अभी प्रत्याशी तय नहीं हुए।
हम्म। हम्म।
अगर आप जो ट्रायंगल यहाँ पर ला रही है चुनाव में, अगर आपका प्रत्याशी यहाँ पर तय होता है, जैसा कि मेरे साथी पत्रकारों ने कहा था कि अगर जनजातीय समाज से जो कि रमेश राणा आए हैं वो आते हैं और कोई प्रत्याशी आता है तो उसके बाद तस्वीर साफ होगी कि खटीमा की विधानसभा में चुनाव ट्रायंगल होगा या दो ही जो भाजपा और कांग्रेस के बीच में चुनाव।
यानी ये ये आप कह रहे हैं कि आम आदमी पार्टी अगर मजबूत कैंडिडेट उतार देती है, जिस जनजाति का जिक्र कर रहे हैं, उसने कहीं ना कहीं समीकरण बना और बिगाड़ सकती है।
मैं थोड़ा आपको समीकरण भी समझाना चाहूंगा कि खटीमा की विधानसभा है, कहीं ना कहीं सबसे ज्यादा यहाँ पर पर्वतीय मतदाता है।
जी।
उसके बाद अगर जो कोई मतदाता है तो वो थारू जनजाति के मतदाता हैं, करीब छब्बीस सत्ताईस हजार मतदाता हैं, तो वो इस चुनाव को कहीं ना कहीं बहुत बड़ा प्रभावित करते हैं।
जी।
और खटीमा विधानसभा की बात की जाए तो जो थारू जनजाति का मतदाता है वो डिसाइडिंग फैक्टर होगा, क्योंकि लगातार पिछले दो चुनाव में उनका ध्रुवीकरण यहाँ पर हुआ है, क्योंकि उससे पहले जो दो विधायक थे वो जनजाति समाज से थे और उनका जो मानसिकता थारू जनजाति की है वो कांग्रेस के साथ थी। अब उसको साधना, क्योंकि अभी तक जो लग रहा है कि चाहे भाजपा हो या कांग्रेस हो, वो जनजाति समाज के जो वोटर हैं उनको साधने का प्रयास कर रही है। अब ये देखना होगा कि उस मतदाता को कौन साध पाता है, कौन उसको अपनी तरफ कर पाता है।
ये थारू जनजाति के हिसाब से अगर मैं समझूं, उनके लिए क्या बड़ा मुद्दा है, थारू जनजाति के लिए क्या मुद्दा है?
मैं
ऐसा कौन सा मुद्दा है जिसके आधार पर थारू जनजाति ये कहते हैं कि आप ये फैक्टर तय करेगा कि आखिरकार मुख्यमंत्री बतौर विधायक चुनाव जीतेंगे या फिर नहीं जीतेंगे, या फिर दूसरा चेहरा, ये कौन सा ऐसा मुद्दा है?
नहीं, मुद्दा तो कहीं भी विधानसभा में विकास का ही मुद्दा होता है, लेकिन थारू जनजाति अगर बात की जाए तो जनजाति समाज कहीं ना कहीं क्षेत्रीयता के आधार पर भी अपने समाज की तरफ जाता है, क्योंकि पिछले दो चुनाव हैं रमेश राणा यहाँ पर से लड़े थे और वो चुनाव में जो आपके आंकड़े सामने आए कहीं ना कहीं वो अपने समाज के साथ ही गया था और वो सत्रह से अठारह हजार वोट लाए थे।
हम्म हम्म
तो कहीं ना कहीं थारू जनजाति की बात की जाए तो अपने समाज के संग आता जाता रहा है। उससे पहले क्योंकि जनजाति समाज से कांग्रेस से दो चुनाव दो हज़ार दो की बात की जाए चाहे दो हज़ार सात की बात की जाए, गोपाल सिंह राणा लड़े थे और दोनों चुनाव जीते थे, क्योंकि थारू जनजाति का जो मतदाता था वो एक तरफा उनकी तरफ गया था और अन्य मतदाता भी गए थे, तो उन्हें भारी मतों से यहाँ चुनाव जीता था।
जी,
तो अगर थारू जनजाति की बात की जाए तो कहीं ना कहीं क्षेत्रीय आधार पर जाता है। अब प्रत्याशी तय करेगा कि वो किस तरफ जाते हैं, कौन प्रत्याशी थारू जनजाति का इस खटीमा सीट पर आता है।
ये बात महत्वपूर्ण आपने कही। मैं आपसे जानना चाहूंगा क्योंकि थारू जनजाति का ये जिक्र करें और ये कह रहे हैं कि ये सबसे महत्वपूर्ण फैक्टर होगा और प्रत्याशी का चेहरा कौन होगा वो बहुत हद तक समीकरणों को तय कर देगा। मुद्दों के आधार पर भी हम चीजों को टटोल रहे हैं, लेकिन ये समीकरण मेरे को काफी दिलचस्प दिखाई दिया और इस आकलन के हिसाब से मैं आपसे समझना चाहूंगा, अगर किंतु परंतु वाली स्थिति आती है, जो थारू जनजाति से अगर कोई कैंडिडेट आम आदमी पार्टी से आ जाता है, इससे कांग्रेस को फायदा होगा या बीजेपी को फायदा होगा? आपका आकलन क्या है?
देखिए, मेरा आकलन तो ये कहता है कि अगर अ, आम आदमी पार्टी से थारू कोई कैंडिडेट खड़ा होता है तो जैसा कि पूर्व में भी देखा गया है कि थारू बहुल समाज जो है, जो थारू समाज है वो कांग्रेस प्रो रहा है, उसने हमेशा कांग्रेस को ही सपोर्ट किया है।
हम्म,
तो अगर टिकट मिल जाता है किसी भी थारू व्यक्ति को आम आदमी पार्टी का, तो इससे सीधा सीधा फायदा भाजपा को मिलेगा, सीधा फायदा।
आपको ऐसा क्यों लगता है कि भाजपा को,
देखिए, मोबिलाइज हो जाएगा पूरा, जो आज तक होता है पूरा वोट।
यानी जो वोट कांग्रेस को मिलना था वो आम आदमी पार्टी में शिफ्ट हो जाएगा, आपका आकलन यह है?
जी हाँ, क्यों, क्यों, क्योंकि यहाँ पे वो समाज के बिहाफ में मिलता है कि समा, थारू समाज अपने समाज के साथ खड़ा रहता है, जो कि पूर्व में भी देखा गया है।
ठीक।
तो अब अगर वो अपने ही समाज के साथ खड़ा रहेगा, वो उसके लिए मैटर नहीं करता कि कौन सी पार्टी के लिए है, उसके लिए अपना समाज मैटर करता है। तो अगर वो समाज आम आदमी पार्टी का आ, के बैनर तले होता है तो आप ये समझ लीजिए कि इस क्षेत्र में फिर भाजपा प्लस में जाएगी।
हम्म, क्या आपका भी यही आकलन है जो बात अनूप जी कह रहे हैं, कह रहे हैं कि अगर
जी बिल्कुल सही कह रहे हैं। कहीं ना कहीं जो थारू जनजाति का मतदाता है वो अपने समाज के साथ आता जाते, जो रिकॉर्ड आप देखेंगे चार चुनाव हुए हैं राज्य गठन के बाद, उसमें जो थारू मतदाता है वो अपने समाज के साथ जाता दिखा है।
हम्म
तो इस बार भी कहीं ना कहीं वो अपने समाज के संग अगर प्रत्याशी होगा तो अपने समाज के साथ जाएगा, अगर प्रत्याशी वैधव नहीं होता है तो वो किस तरफ जाएगा ये भी रोचक बात है। और इसलिए जो जो भी प्रत्याशी, चाहे वो भाजपा से हो, चाहे माननीय मुख्यमंत्री हो, चाहे कांग्रेस का हो, चाहे अन्य प्रत्याशी हो, वो थारू जनजाति समाज के मतदाता को अपनी तरफ रिझाने का प्रयास कर रहा है। माननीय मुख्यमंत्री भी लगातार खटीमा विधानसभा में आ रहे हैं, आप देख रहे हैं, चाहे एकलव्य विद्यालय की बात हो, जनजाति समाज को तमाम सौगातें दे रहे हैं।
हम्म
तो इस लिहाज से भी लगता है तो कहीं ना कहीं जो थारू मतदाता है वो खटीमा विधानसभा के लिए डिसाइडिंग फैक्टर होगा।
आपका भी यही अनुभव, जो कि इनका ये कहना है कि थारू जनजाति सबसे महत्वपूर्ण फैक्टर होगा। और मेरा ये सवाल इसलिए था कि आम आदमी पार्टी से अगर कोई थारू जनजाति से आ जाता है, जैसे वो कह रहे हैं, तो इसका नुकसान क्या वाकई कांग्रेस को ही होगा? एक फैक्टर ये भी तो है कि बीजेपी को भी इसका नुकसान हो सकता है।
नहीं, नुकसान ऐसा नहीं कि कांग्रेस को ही होगा, नुकसान बीजेपी को भी होगा और नुकसान बीएसपी की भी होगा। हम बीएसपी को भूल जा रहे हैं अभी।
जी।
अगर बीएसपी के जो मतदाता जो कैडर बोर्ड है बीएसपी का, उसकी तो हम अभी हम कहीं गिनती नहीं लगा रहे हैं।
हम्म। जी।
अगर बीएसपी का निर्णायक बोर्ड तो इन स्थिति में by the way Congress, BJP और आपकी पार्टी अगर हम लें तो कहीं ना कहीं बीएसपी का वोट भी काउंट करेगा। बीएसपी का वोट भी यहाँ करीब आठ दस ग्यारह हज़ार है, कम नहीं है वो, वो वोट।
हम्म।
वो वोट तो ऐसा है कि बिल्कुल बिल्कुल सटीक वोट है वो। वो काशीराम जी या मायावती जी के जो टाइम का वोट है, और कलम उल्टी पकड़े सिल्टी पकड़े, मतलब ये है कि वो सॉलिड वोट है।
जी।
वो वोट उसको हम निर्णायक मानते हैं। अच्छा, विकास की जहाँ तक बात करते हैं हम, धामी जी ने छोटे बड़े विकास कार्य बहुत किए हैं, कोई सानी नहीं, इनका कोई मुकाबला भी नहीं किया जा सकता है। और इनने जो है मतदाताओं को कहना चाहिए कि एक एक वो नब्ज पकड़ी है विकास, खटीमा को आधुनिक रूप दे रहे हैं, वो चकाचौंध हो रही है, लेकिन कहीं ना कहीं बॉर्डर समझता है यार ये इस समय क्यों कर रहे हैं, पहले क्यों नहीं किया इनने।
नहीं, मुख्यमंत्री के तौर पर मैं आपकी बात से सहमत हूं, लेकिन जो मेरा भी आकलन है, सितारगंज का कितना विकास हुआ?
वो बॉर्डर ऐसा भी समझता है।
बतौर मुख्यमंत्री विजय बहुगुणा ने सितारगंज का कितना विकास किया? जनता ये भी तो देखती होगी ना, जनता इसका भी आकलन करती होगी कि आप इस वक्त ही क्यों पूरा जोर लगा रहे हैं, यह भी तो आकलन होगा।
सिद्धार्थ का नहीं किया उन जनता उन हाँ। तो इस ये इस टाइप का मतदाता कम है, इसका औसत जो है इतना नहीं है कि सब उसको सोच के यही कर जाए कि ऐसा है, ये अभी क्यों हो रहा है, पहले क्यों नहीं हुआ।
हम्म।
बहुत कम वोटर ऐसा होता है। आ, मेरा मानना तो यह है कि जैसे आप पार्टी है, आप पार्टी को इस समय हम अब यहाँ हल्का नहीं मान रहे, आप पार्टी से हर वर्ग का आदमी जुड़ने की संभावना बन रही है, इसलिए बन रही है तीन सौ यूनिट फ्री बिजली दे रही है वो, जबकि यहाँ दो ढाई सौ हम यूज करते हैं, आठ आठ छः सात आठ आठ हज़ार रुपये बिल प्रति माह भर रहे हैं, और अगर वो तीन सौ यूनिट बिजली फ्री दे रही है तो निश्चित झाड़ू इस बार जो है परचम लहरा सकता है उसका, वो कांग्रेस और बीजेपी को बिल्कुल धूल चटा सकती है, कोई शक नहीं इसमें।
हम्म। हम्म।
और दूसरा मुद्दा उन्हें और पकड़ा है आप पार्टी ने, उसने हर परिवार में अठारह वर्ष से अधिक की उम्र की आयु की महिला को एक हज़ार रुपया मासिक देने का घोषणा की है।
जी। हम्म।
हर कोई चाहता है ऐसा हो, हर कोई ये चाहता है ऐसा हो, निश्चित महिलाएं सब उधर गई, इसको कोई रोक नहीं पाएगा। बीजेपी आ जाए या चाहे कांग्रेस आ जाए, राव जी आ जाए या मोदी जी आ जाए या धामी जी आए आ जाए, उनको पलटना इसका आसान नहीं है। ये बहुत ही टफ बना दिया आपने, इतना टफ बना दिया।
आसान नहीं है।
और दूसरी बात, तीसरी बात, युवाओं को जो बेरोजगार हैं उनको पाँच हज़ार रुपये देने की घोषणा की है उनने।
जब तक नौकरी उसकी नहीं लगती पाँच हज़ार दी। आजकल कौन पूछ रहा है? युवा बेरोजगार धक्का खा रहा है, कोई पूछ रहा है उसको? पुराने मुद्दे सब भूल गए, पलायन का मुद्दा भूल गए, रोजगार रोजगार देने का मुद्दा भूल गए, सब मुद्दे भूल गए हैं।
हाँ।
ये तो आप पार्टी ने तो कांग्रेस और बीजेपी के दुखती रख पर हाथ रख दिया है, हाथ धर लिया।
दुखती रथ पे, यानी आप ये कह रहे हैं कि आम आदमी पार्टी का असर जो है वो यहाँ पर दिखाई दे सकता है।
और
और वो अनुप जी ने बताया जो फैक्टर जो है वो अगर थारू जनजाति का आपने जिक्र किया, अगर वहां से कोई प्रत्याशी आ जाता है तो। अब जल्दी से मैं आप लोगों से भी ये बात समझना चाहूंगा कि ऐसी परिस्थिति में जो खटीमा के फैक्टर दिखाई दे रहे हैं, चेहरों पर आपने कहा कि बहुत कुछ निर्भर करेगा, लेकिन मुद्दों के आधार पर भी क्या खटीमा की जनता वोट डालेगी या सिर्फ चेहरे ही कि एक तरफ मुख्यमंत्री का चमचमाता हुआ चेहरा, दूसरी तरफ प्रशासन की पूरी की पूरी ताकत और तीसरी तरफ थारू जनजाति जिसका जिक्र किया जा रहा है, उससे चेहरे का प्रत्याशी के तौर पर अगर सामने आता है तो ये लड़ाई दिलचस्प हो जाती है। लेकिन वो मुद्दे खटीमा के कौन से हैं वो इस सवाल में कहीं ना कहीं गुम हो रहे हैं।
जो मुख्य मुद्दे थे, जो जिस पर पहले भी मैंने कहा है, वो वास्तव में गुम हो चुके हैं।
हम्म।
कि अब विकास, अब लेकिन जो मौजूदा मुद्दा जो चल रहा है आजकल, जो आप देख रहे होंगे, महंगाई भी एक मुद्दा है, बेरोजगारी भी मुद्दा है। और
खटीमा का कोई ऐसा लोकल मुद्दा जो कहीं ना कहीं धामी जी दस साल में सुलझा नहीं पाए हो?
खट नहीं, वो मुद्दे ऐसे थे कि राज्य सरकार के बूते की बात नहीं थी वो।
हम्म। अब तो खुद मुख्यमंत्री हैं,
मुख्य मुख्यमंत्री होने के बाद भी वो मुद्दे सुलझा पाना इनके बस की नहीं है।
जैसे कि
जैसे कि थारू गैर थारू की भूमि की समस्या है।
हम्म।
थारू का से लोग यहाँ जमीनें खरीद के लोग रह रहे हैं। अब वो जमीनें उनके नाम पर ट्रांसफर नहीं हो सकती क्योंकि एसटी को एसटी की जमीनें ट्रांसफर नहीं होती। नंबर एक बात ये, वो वो सेंटर का मसला है, सेंटर से ही वो होना है। और वो केवल खटीमा के लिए तो होगा नहीं, पूरे हिंदुस्तान में जनजातियां हैं। और दूसरा एक मुद्दा था, ये वन ग्रामों में जो लोग रह रहे हैं, कम बीस हजार की आबादी ये है, ये गोट खत्तों में रह रहे हैं, कम से कम सत्तर, किसी को सत्तर साल हो गए, किसी को पचास साल हो गए, इन लोगों को अभी तक भूमिधरी अधिकार नहीं मिल पाए हैं।
हम्म।
तो ये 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 मुद्दा अब गौड़ हो चुका है, ये मुद्दा पीछे जा चुका है।
हम्म।
अब जो इस समय जो मुद्दे चल रहे हैं, एक तो विकास मुद्दा है। मुख्यमंत्री ने वैसे काम तो वो पहले से ही कर रहे थे, लेकिन छह महीनों में उसको गति मिली है।
गति मिली है। मैं आपका आपका आकलन जानना चाहूंगा मुद्दों के आधार पे।
हाँ, स्पीड आया है।
मुझे स्थानीय जनता ने बताया कि यहाँ जाम की समस्या का निजात नहीं हो पाई, जाम की समस्या एक बहुत बड़ी समस्या है, क्या ऐसा है क्या?
निश्चित रूप से, क्योंकि आए दिन यहाँ अक्सर जाम लग जाता है, उसी।
लंबे समय से यहाँ बाईपास की मांग भी चल रही थी, अब बाईपास का काम तो शुरू हो चुका है, अब कब तक पूर्ण होता है ये देखने वाली बात।
वही घोषणा बात हो गई, काम शुरू हो।
नहीं, काम शुरू हो चुका है, काम शुरू हो चुका है, काम चल रहा है आज, उसके बाद ही जाम को कहीं ना कहीं निजात मिलेगी।
आपका आकलन क्या कहता है, खटीमा सीट पर फाइट कैसे देख रहे हैं आप?
निश्चित रूप से विकास और चेहरा दोनों ही इस बार यहाँ पे जो सीट पे काम, काम आएंगे। चेहरा भी कहीं ना कहीं मायने रखता है और विकास भी कहीं ना कहीं मायने रखेगा।
विकास भी मायने रखता है और चेहरा भी मायने रखता है।
जी।
आपका आकलन क्या कहता है अब मौजूदा वक्त में, क्योंकि हम पत्रकार हैं, हम कोई पक्ष और विपक्ष की बात ही नहीं कर रहे, हम तो निष्पक्षता की बात कर रहे हैं। निष्पक्षता के आधार पर कैसी तस्वीर खटीमा के भीतर आप देख रहे हैं? देख रहे हैं कि एक तरफा लड़ाई है या फिर फाइट है?
नहीं, एक तरफा लड़ाई तो नहीं कह सकते हैं, क्योंकि पिछले चुनाव को देखते हुए जिस तरीके से पिछले चुनाव में कांग्रेस का प्रदर्शन रहा है और वर्तमान मुख्यमंत्री जी मात्र सत्ताईस सौ वोटों से जीत हासिल करने में कामयाब हो पाए थे, तो उस हिसाब से, उस लिहाज से एक तरफा चुनाव कहना तो ठीक नहीं होगा।
जी।
और वर्तमान समय पर क्योंकि आप पार्टी के आने से जो एक जनता के बीच में एक जो है जो त्रिकोणीय मुकाबले की ओर जनता देखना चाह रही है, उस हिसाब से इस खटीमा को चुनाव को सामान्य तौर पर एक तरफा नहीं कहा जा सकता और कहीं ना कहीं ये चुनाव काफ़ी रोचक होगा, क्योंकि बीजेपी अगर थारू मतदाता आपकी ओर जाता है तो कहीं ना कहीं उसका अधिकतम नुकसान कांग्रेस पार्टी को होगा, जिसका फायदा बीजेपी को होगा।
मैं आपसे अंतिम प्रश्न लेना चाहूंगा इस हमारी आ, सियासी चौपाल का, और क्योंकि आप सब लोग पत्रकार बिरादरी हैं, कहानी को समझते हैं और सियासी नज़रिए से भी चीज़ों को टटोलते हैं तराजू में, मैं एक बात आपसे जानना चाह रहा था, क्योंकि कुमाऊं का मसला है, ये नेपाल बॉर्डर यहाँ से कुछ ही देर पे शुरू हो जाता है। अब मुख्यमंत्री यहाँ से चुनाव लड़ रहे हैं, कुमाऊं में कुछ इंपैक्ट दिखाई दे रहा है आपको इसका?
हाँ, क्योंकि जब मुख्यमंत्री एक बड़ा चेहरा है, कोई भी मुख्यमंत्री बनता है एकदम से फेम में आ जाता है तो बड़ा चेहरा होता है, तो कुमाऊं में उसका इफेक्ट पड़ना ही पड़ना है। और इसका सबसे बड़ा इफेक्ट नंगमता लगी सीट है, चंपावत लगा हुआ है उस सीट है, उन पर भी प्रभाव पड़ेगा। लेकिन जो सबसे महत्वपूर्ण बात होती है, चुनाव जो लड़े जाते हैं वो नारों पे लड़े जाते हैं।
जी।
आपने कुछ समय से देखा होगा, एक दशक जब से मोदी आए हैं, चुनाव नारों पे लड़े जा रहे हैं। जैसे कांग्रेस ने यूपी में दे रखा है लड़की हूँ लड़ सकती हूँ, वैसे एक नारा थारू समाज में भी चलने लगा है, लड़ेगा थारू तो चलेगी झाड़ू, थारू तो चलेगी झाड़ू, तो इस तरह के चुनावी नारे अब शुरू हो चुके हैं और देखना बहुत दिलचस्प होगा कि झाड़ू चलेगी या कमल का फूल खिलेगा या पंजा।
लड़ेगा चलेगी झाड़ू। हम्म। आपकी बातों से ऐसा लग रहा है मुझे कि ये चुनाव जो है खटीमा में भी इस नारे के आधार पर लड़ा जाएगा, क्योंकि हमारे एक मित्र बता रहे थे कि ये थारू जनजाति जो फैक्टर जिसने सुलझा लिया वो चुनाव जीत जाएगा, तो आपको भी यही लग रहा है?
जी, हर एक जी, मैंने कहा ना, अब पिछले जब से मोदी जी आए चुनाव अब मुद्दों पे की जगह नारों पे हो गया है।
नारों पे हो गया।
हर समय नारे, चाहे यूपी का हो, हर प्रदेश नारे। तो ऐसी खटीमा की बात की जाए तो खटीमा में भी एक नारा बीजेपी चला रही है, केंद्र में मोदी, राज्य में धामी, तो अब की बार साठ पार।
हम्म।
तो ऐसे ही थारू समाज में चल रहा है, लड़ेगा थारू तो चलेगी झाड़ू, तो चलेगी झाड़ू।
लड़ेगा थारू चलेगी झाड़ू।
तो इस तरह अब ये नारे, कौन सा नारा सीट निकाल के लेके आता है ये देखने वाला समय है।
हम्म।
लेकिन अगर झाड़ू चलती है और कितना चलती है ये देखने वाली बात होगी।
तो ये थे मेरे साथ सात राजनीतिक पंडित जो कि खटीमा की विधानसभा सीट पर मौजूद थे और सबने अपना अपना आकलन किया और मुद्दे बताए खटीमा के आखिरकार वो कौन कौन से हैं, और मुद्दों के आधार पर यह तय कर पाना अभी फिलहाल मेरे राजनीतिक अनुभव से यह कहना बहुत जल्दबाजी होगा कि मुख्यमंत्री सीट आसानी से निकाल लेंगे। एक आकलन दावेदारों को लेकर है और उन दावेदारों की फौज में उस प्रत्याशी के चयन के ऊपर है जो कि आम आदमी पार्टी से होगा, कांग्रेस से होगा, और वो थारू फैक्टर जिसका जिक्र किया जा रहा है वो तय करेगा कि खटीमा में विधायक कौन होगा। लेकिन मैं फिर से कह रहा हूं कि खटीमा की जनता एक तरफ विधायक को चुनेगी और दूसरी तरफ मुख्यमंत्री को, और उसके बीच में आकलन उन समीकरणों का होगा जिसके आधार पर जनता तय कर लेगी कि आखिरकार उनका चेहरा विधानसभा से विदा या फिर विधानसभा, सूबे की सबसे बड़ी पंचायत। फिलहाल आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया, आपने वक्त दिया। तो ये थे मेरे साथ तमाम राजनीतिक पंडित, मुझे दीजिए इजाजत। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, जय Uttarakhand.